आजसे पर बहुत से सवाल उठ रहे हैं, खासतोर पर हेलिकॉप्टर को लेकर, क्योंकि MI-17 कोई पुराना हेलिकॉप्टर नहीं था और नहीं उसे कोई गैर अनुभवी पाइलिट फ्लाइ कर रहा था, क्योंकि ये डिफेंस के सबसे बड़े अधिकारी की सुरक्षा का सवाल और इसलिए हर प्रोटोकॉल का बड़ी ही सक्ती से पालन भी हुआ, तो फिर ये हादसा हुआ कैसे? इस सवाल का जवाब इस वक्त देश का हर एक बाशिंदा जानना चाहता है. एक क्रैश और सब कुछ खत्म. भारत के पहले सीडियस की मौट, पहली बार भारतिय सेना के किसी सेवारा जनरल की ऐसे हादसे में मौट हुई. शुर्वात में तो अंदाजा नहीं था कि हादसा इतना बड़ा है, लेकिन जैसे ही हेलिकॉप्टर क्रैश की ये खतरनाक तस्वीरे आई, तब ही समझ में आ गया था कि ऐसे हादसे में किसी का भी बचना बहुत मुश्किल है और हुआ भी यही. जनरल विपिन रावत अपनी पत्नी समेत मारे गए और उनके अलावा ग्यार है और अफसर और जबानों की भी जान गए. ये कितना खतरनाक क्रैश था, इसका अंदाजा इन तस्वीरों से लगाई है. सब कुछ धूधू कर जल रहा है, जैसे कोई बहुत बड़ी आग लगी होगा. हेलिकॉप्टर के टुकडे जमीन पर गिरे हुए हैं. आसपास के लोग इस आग को बुझाने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं. बाल्टी से पानी डाल डाल कर आग बुझाई जा रही है. सोचिए कितनी फोर्स से ये हेलिकॉप्टर गिरा होगा. इसने इतने बड़े-बड़े पेड़ों के भी छोटे-छोटे टुकडे कर दिए. सीडियस यानि चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ जनरल विपिन रावत को आज कुन्नूर के वेलिंग्टन आर्मी सेंटर में एक कारक्रम में शामिल होना था. यहां उन्हें कैड़ेट्स के इंटरेक्शन प्रोग्राम में शामिल होना था. और इसलिए उन्होंने सुबह-सुबह आज दिल्ली से सेना के विमान में ही उडान भरी. दिल्ली से चले विमान में जनरल विपिन रावत के अलावा उनकी पतनी मधूलिका रावत, उनके डिफेंस असिस्टेंट, ब्रिगेडियर एलेस लिड़र, स्टाफ ऑफिसर, लेफटेनेंट जनरल हरजिंदर सिंग, इसके अलावा पांच परसनल सेक्योरिटी ऑफिसर, न जुबहे करीब 11 बचकर 34 मिनट पर विमान सुलूर एरफोस स्टेशन पहुचा था, उसके बाद 11 बचकर 48 मिनट पर जनरल रावत और अन्य अधिकारी MI-17 V5 हेलिकॉप्टर से वेलिंटन आर्मी सेंटर के लिए रवाना हो, 12 बचकर 20 मिनट पर कट्टेरी के नानचापा चा वायुसेना का एरबेस है, इसलिए वहाँ पर वायुसेना के एमब्रेयर विमान को उतारने में कोई परिशानी नहीं थी, लेकिन वेलिंटन जहां डिफेंस सर्विसे स्टाफ कॉलेज है, वहाँ एमब्रेयर जैसा बड़ा विमान नहीं उतर सकता, यही वज़ा थी कि CDS ज लोग तो विमान से आये थे, इसके लाबा वायुसेना के दो पाइलिट थे, एक ग्रूप कैप्टन, एक फ्लाइट इंजिनियर और एक फ्लाइट गरनर भी मौजूद थे, जिसमें सिर्फ ग्रूप कैप्टन वरुन सिंगी बचे हैं, पर सवाल ये है कि सिर्फ पांच मिन आयरकराफ्ट है, ये जो हलोकॉप्टर है, ये हलोकॉप्टर वी एपी हलोकॉप्टर है, और अत्यंत टेकनोलोजी इसकी बहुत बढ़िया है, उम्दा टेकनोलोजी है, अलग-अलग विशेयों पर इसकी चर्चा तो हो रही है कि ये एरकराश कैसे हुआ, लेकिन में मिलेगी, जानकारी के मताविक B-17 हलीकॉप्टर किसी भी मौसम में उडान भरने में सक्षम है, इस हलीकॉप्टर में ओन बोर्ड वैदर रडार लगी हुई है, जिस से पल-पल मौसम की जानकारी मिलते रहती है, ये हलीकॉप्टर समंदर हो या फिर रिगिस्तान या फ लेकिन जादतर लोगों के शब बहुत पूरी तरह से जल चुके हैं, यहां तक कि कहा जा रहा है, कुछ लोगों की तो DNA टेस्स के जरिये पहचान की जाए, फैलिंग्टन केंटोनमेंट एरिया नजदी की था, इसलिए सेना के लोग भी राहत और बचाव के काम के लिए आपको रखे आगे क्यों कि लोगों के लोगों के लिए जाए